Hi everyone, welcome to Abhilasha's kitchen. और आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही अमेजिंग रेसिपी।
मोतीचूर के लड्डू बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। अगर आप इस रेसिपी को फॉलो करेंगे तो बहुत ही सॉफ्ट और अच्छे लड्डू बनेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है एक कप बेसन और इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जा रही हूँ और मिक्स कर रही हूँ। तो मुझे लगभग जितना एक कप बेसन लिया था सेम कप से मुझे पौना कप जो है पानी लग गया और इतना पानी बच भी गया, आप देख सकते हैं। अब बैटर हमारा तैयार हो चुका है। अब कढ़ाई चढ़ा लेंगे और उसमें पैन में तेल डाल देंगे। तेल गर्म होने के बाद चम्मच की हेल्प से या हाथों की हेल्प से जैसे भी हो रैंडमली बस हमें बड़ी तर लेना है। जैसे बड़ी बनाते हैं ना कढ़ी में डालने के लिए, मतलब पकौड़े टाइप का आप इसे तल के निकाल लीजिए मीडियम आंच पे, ज़्यादा तेज़ नहीं करना है। और इसे निकाल के और इन सबको ना आप ठंडा होने दीजिए। और ज़रूरी नहीं है कि शेप मतलब एकदम वैसा ही होना चाहिए, जैसा भी शेप बने बनना है, क्योंकि वैसे भी हमें बाद में इसे तोड़ना है इस तरीके से और इसे मिक्सर ग्राइंडर में डाल के पीस लेना है। लेकिन मेक श्योर ठंडा होना चाहिए। पीसना है, फाइन पाउडर नहीं बनाना है, दरदरा यानी कि थोड़ा मोटा सा हमें पीस लेना है कुछ इस तरीके से। तो हमारा ये पाउडर तैयार हो चुका है। इसे निकाल के मैंने एक प्लेट में रख लिया है और आप देख सकते हो कि मैंने किस तरीके से इसे पीसा है। अब एक कढ़ाई लेनी है और उसमें मैंने डाल दिया है थ्री बाई फोर कप चीनी और जितना चीनी डाला था बिल्कुल उतना ही पानी डाला है। और इसमें हम डाल देंगे दो pinch food colour. Food colour हम डालेंगे, मैंने यहाँ पे ये केसर कलर डाला है, आप येलो कलर भी डाल सकते हो। और जब ये अच्छे से उबल जाए उसके बाद गैस को हमें बंद कर देना है। गैस बंद करने के बाद जो हमने बेसन का पाउडर तैयार कर रखा था दरदरा पीस के, उसे डाल देना है। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। जब मिक्स कर लेंगे उसके बाद वापस से गैस जलाएंगे और धीमी आंच पर इसे दो से तीन मिनट के लिए हमें आ, मिक्स कर लेना है, चला लेना है। तो आप देखोगे कि जो शुगर सिरप है, जो चाशनी है, वो थोड़ा सा जो है हार्ड हो गया है। और इसमें मैंने जो है कुछ सीड्स भी डाल दिए हैं ताकि बिल्कुल ना जो मार्केट का होता है ना लड्डू, बिल्कुल वैसा दिखे। उसके बाद इसे निकाल के मैंने एक प्लेट में रख लिया है और इसमें हम डाल देंगे दो से तीन चम्मच देसी घी ताकि एकदम ऑथेंटिक लड्डू का जो है ना टेस्ट आ जाए। आप चाहे तो इसमें इलायची पाउडर वगैरह भी डाल सकते हैं तो और अच्छा खुशबू आता रहेगा। ठंडा जब हो जाएगा उसके बाद इस तरीके से लड्डू बनाइए, बहुत ही ज़्यादा आसान है, बच्चे भी बना सकते हैं। और बस इसे बना लेना है और इसे गार्निश कर दीजिए कटे हुए पिस्ता से, काजू, बादाम, आपकी जो भी चॉइस है उससे। और बस मोतीचूर के लड्डू बनके तैयार हैं। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए।
तो फ्रेंड्स, कैसा लगता है आपको कि यह रेसिपी बनाना आसान है ना? I must say कि अगर आप इस रेसिपी को ट्राई करते हो तो आपके फैमिली मेम्बर्स को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिए। बनाने के बाद परिवार वालों का और आपका फीडबैक कैसा रहा कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अभी तक ये वीडियो पसंद आई है तो इसे एक लाइक ज़रूर कीजिए, साथ ही साथ इसे शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स, फैमिली और सोशल मीडिया पर। और ऐसे ही और भी अमेजिंग वीडियोस, ऐसे ही अमेजिंग और इजी रेसिपीज देखना चाहते हैं तो प्लीज़ Abhilasha's kitchen को सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.